एटीन मौज न्यूज़ एटीन मैं हूँ युवराज। इस वक्त हम अभी खड़े हैं मुंगेर राजा कर्ण की धरती में मुंगेर यूनिवर्सिटी मुंगेर यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय में। हमारे बीच में सरस्वती की दूसरी रूप अगर इस वर्तमान समय में है तो हमारे बीच में श्यामा रॉय हैं, यहाँ की वाइस चांसलर हैं और अपने व्यस्तम समय निकाल के हमारे बीच में अपने समय दे रहे हैं। और ये हमारे लिए गौरवान्वित की समय है। हमारे मीडिया भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, क्योंकि आज उनका कॉन्फ्रेंस का समय था खासतौर पे मीडिया के लिए। लेकिन मैं सभी व्यूअर्स से क्षमा प्रार्थी हूँ कि मैं बेगूसराय में उस समय कवरेज कर रहा था, जिसके लिए मैं यहाँ पर नहीं पहुँच सका, लेकिन अपने व्यस्तम समय में से वो निकाल के हमें समय दे रहे हैं मौज न्यूज़ एटीन पर। सर्वप्रथम मैडम, आपको मौज न्यूज़ एटीन पर स्वागत है। मैडम, एक क्वेश्चन हमारी मात्र एक ही क्वेश्चन है, चूँकि आप तो सरस्वती की दूसरी रूप यहाँ वर्तमान आप बैठे हुए हैं और मैं भी इसी कॉलेज से प्रोडक्ट रहा है और जिस समय यहाँ वीसी थे, भागलपुर यूनिवर्सिटी थे, और उस समय और वहाँ उस समय हम लोगों का कंट्रोल वहाँ से होता था। मैडम, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि पूरे विश्व कोरोना काल में पूरी तरह लचर व्यवस्था पे है, मैं शैक्षणिक व्यवस्था पे से आपसे एक क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ कि शैक्षणिक व्यवस्था को आप मुंगेर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के नाते पूरे जो आपके क्षेत्र आते हैं, जो शेखपुरा है, जमुई है, बेगूसराय है, खगड़िया है, उस शैक्षणिक व्यवस्था को आप एकेडमिक स्ट्रक्चर पर लाने का किस तरह प्रयास करेंगे, वही मैं एक मेरा एक प्रथम क्वेश्चन है।
सब सर्वप्रथम तो आप लोगों का बहुत योगदान चाहिए कि बच्चों को जागरूक कीजिए। हम लोग जब एडमिशन्स लेते हैं तो समय पर वो आए, एडमिशन जो भी तिथि निर्धारित होती है उसके अंतर्गत आए। चूँकि ये बहुत बड़ी समस्या यहाँ है कि जो अंतिम तिथि होता है उसके दूसरे दिन लोग उपस्थित हो जाते हैं कि हम लोग का इतने लोग, इतने बच्चों का छूट गया। तो हम सत्र नियमित करेंगे। हमारे शिक्षक वृंद जो हैं बहुत सक्षम हैं, क्लास में जाते हैं। बच्चों को महाविद्यालय की ओर रुख करने की आवश्यकता है। मेरा अभिभावकों से भी अनुरोध है कि वो बच्चों को महाविद्यालय भेजें ताकि महाविद्यालय हमारा जिस चीज़ के लिए बना हुआ है वो, वो सही सब तरीके से कर सके और हम सत्र नियमित करके अपनी पढ़ाई और परीक्षाओं को समय पर कर सकें।
एक मैडम से एक और क्वेश्चन है। बहुत सारे हमारे पत्रकार बंधु बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे थे, मैंने मैं आके सुन रहा था। एक क्वेश्चन जो रिलेटेड था, कोई प्रवीण कुमार के नाम पे क्वेश्चन कर रहे थे, वो क्वेश्चन रिलेटेड वाइस चांसलर से नहीं होना चाहिए, मेरे पत्रकार बंधु ये सुने, चूंकि उससे गोदी मीडिया का कहना अनुसार हो जाएगा। मैं ये मैडम जानना चाह रहा हूँ आपसे, वित्त रहित शिक्षा पे आप क्या बोलना चाहेंगे?
वित्त रहित शिक्षा हम समझते हैं कि सबसे ख़राब व्यवस्था है मेरे हिसाब से, लेकिन समय की मांग है। हमारे बच्चे सब जगह नहीं जा पाते हैं पढ़ने के लिए, इसलिए उनको शिक्षा देने के लिए एक वित्त रहित शिक्षा की व्यवस्था की गई है। चूँकि वित्त रहित शिक्षा में हमारे शिक्षकों का हक मारा जाता है, उन्हें कहीं से कोई सुविधाएँ नहीं दी जाती हैं, तो ये कहीं से समाज के लिए बहुत उपयोगी नहीं है। लेकिन चूँकि हमारा समाज ये चाहता है कि हर बच्चा पढ़े, हर बच्चा शिक्षित हो, उसके तहत इसका इसकी व्यवस्था की गई है और सरकार कुछ मानदेय देती है, रिज़ल्ट पे मानदेय देती है, जो हम समझते हैं कि हमारे शिक्षकों के लिए पूरा नहीं पड़ता है। तो उस कदम में हमें सोचना चाहिए कि सभी महाविद्यालय जो वित्त रहित खुलते हैं वो अपने आप में सक्षम हो, अपना फ़ी निर्धारित करे और अपने शिक्षकों को वेतन दे ताकि वो जो शिक्षा दान कर रहे हैं उसका उन्हें संतुष्टि मिले और वो अपना भी जीवन यापन कर सके।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे बीच में प्रो वीसी श्यामा राय जी ने बहुमूल्य समय निकाल के दिया। ओ वीसी हम बहुमूल्य समय निकाल के हमारे बीच में दिए हैं और इसके लिए मैं मौज न्यूज़ एटीन के ब्यूरो के नाते इनका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हमको समय दिया। मैं क्षमा प्रार्थी एक बार पुनः हूँ क्योंकि इनके द्वारा सूचित किया गया था मीडिया को कि आज ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। उस समय हम बेगूसराय में थे, लेकिन फिर भी हम समय के अनुसार लेट भी आए और हमारे बीच में मैडम ने समय दिया। इसके लिए मैं तहे दिल से उनको शुक्रगुजार कर रहा हूँ। आप देख रहे हैं मौज न्यूज़ एटीन, बने रहे मौज न्यूज़ एटीन में।